Good morning to all of you, today I am going to discuss second order derivative, what is second order derivative, if y equal to fx, अगर y equal to fx है तो जब आप इसको एक बार differentiate करते हैं बच्चों तो क्या लिखते हैं, d by dx equal to f dash x, if f dash x is differentiable, अगर f dash x आपका differentiable है तो इसको एक बार और differentiate कर सकते हैं बोग, जयान दखेंगा आप, इसको एक बार और कर दीने differentiate, तो यह क्या आजाएगा बच्चों, ऐसे आजाएगा, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, d2y upon dx square, dx square, f double dash x, इसी को हम लोग second order derivative बोलते हैं, कहीं-कहीं इसको इस तरीके से लिखा आता है, कहीं-कुछ लोग y2 लिख देते हैं, कहीं-कहीं इसको कुछ लोग f double dash x लिख देते हैं, कहीं-कहीं कुछ लोग इसको d2y बोल देते हैं, तो यह आपका second order derivative है, एक बार और if f dash x is differentiable, जब उसको दूसरी बार differentiate करेंगे, तो यह इस तरीके से denote करते हैं, अब आपके सामें दो question लिख्या हुए है, मैं आपको first question बता रहा हूँ, second question बिल्कुल same ऐसा ही है, यह आप अपने आप करिएगा, मैं आपको first बता रहा हूँ, first question में लिखा है, if y equal to e to the power a cos inverse x, तो इसको एक बार differentiate कर लेते हैं, y1, y1 का मतलब भी एक बार, जैसे y2 है, वैसी y1 है, y1, यानि एक बार differentiation, अब क्या होगा बच्चों, e to the power का सभी लोग जानते हो, e to the power a cos inverse x आदाएगा, और फिर एक बार इसका हुआ, तो क्या आदाएगा, बच्चों, मैं अब थोड़ा step direct लिख रहा हूँ, तो थोड़ा सा, जिन बच्चों दे समझा है, वो अराम से कर लेंगे, ये लिख दिया, cos inverse x का minus का 1 upon under root 1 minus x square, अब मैं इसको इसको इसरे लिखाया, y1 हो गया, e to the power, इसकी दिखाया बच्चों, आप क्या लिख सकते हो, बताओ, मुझे खुझ बताओ, ये क्या है आपका, ये आपका y है, तो इसकी दिखाया, y लिख दो, अब इसको एक बार और differentiate कर लेते हैं, अब आप करेंगे, सर, आप पो कैसे बता कि, ये एक बार और करना है, क्योंकि यहां पर क्या आ रहा है, y2 आ रहा है, तो एक बार और कर लेते हैं, यहां पर हम लोग लगा लेते हैं, uv, तो इसको रोका, तो इसका किया, ये आया, प्लस, अब की बार, इसका करेंगे, तो क्या आपका, 1 upon 2 under root 1 minus x square, और फिर अंदर का करेंगे, तो क्या आएगा बच्चों, minus का 2x, equal to, minus का a y1, ये आ जाएगा, अब y1 की वैली उठा करके, आप चाहो तो लिख दो, y1 आपका क्या है, y1 आपका minus का a y upon under root 1 minus x square है, आपका, y1 की वैली उठा के यहां रख दीजिए, minus का a, और ये आपका minus का a, y upon under root 1 minus x square, अब इसको थ्वा simplify कर लेते हैं, ये 2 से 2 कड़िया, ये जब करेंगे तो आपके क्या आजएगा बच्चों, 1 minus x square y2, ठीक है, फिर आपका minus का आएगा, minus का x y, अब ये नीचे आजएगा, आपका under root 1 minus x square, ये और ये cancel हो जाएगा बच्चों, ये आपका plus का a square y आजएगा, इसको आप इधर ले आएगा, तो आपका, ये आजएगा, 1 minus x square y2, सही आ रहा है, बिल्कुल, minus का x y1, सही आ रहा है बिल्कुल, minus का a square y equal to 0, अब बिल्कुल सेम ऐसा ही question बच्चों, ये वाला है, ये आसान question है, ये आप अपने हाप करिएगा, thank you.